Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Ashif Azad में। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि जब भी आप अपने ticket को बुक करते हैं और आपका ticket वेटिंग में बुक हो जाता है तो आप इंतज़ार करते हैं कि जब इसका chart prepared होगा तब आपका ticket confirm हो जाएगा। लेकिन दोस्तों क्या होता है कि chart prepared होने के बाद भी अगर आपका ticket confirm नहीं होता है तो आपको confirm ticket कैसे मिलेगा और आप confirm ticket कैसे ले सकते हैं, इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आपको कैसे confirm ticket मिलेगा अगर आपका वेटिंग ticket confirm नहीं होता है और chart prepared हो गया तब। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपको पूरी कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आसिफ और आप देख रहे हैं Ashif Azad यूट्यूब चैनल। दोस्तों चैनल पर नए तो पहले चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको ऐसे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जब भी हम अपने ticket को बुक करते हैं तो वहाँ पे बहुत सारा कोटा शो होता है। वहाँ पे जैसे दोस्तों जनरल कोटा शो होता है, सीनियर सिटीजन कोटा शो होता है, लेडीज़ कोटा शो होता है और विकलांग कोटा शो होता है। तो दोस्तों हम क्या करते हैं, मान लीजिए अगर हम जनरल कोटा में ticket को बुक करते हैं और हमारा ticket जो है वो वेटिंग में है, हमारा जो ticket है वो वेटिंग है, confirm नहीं हुआ है। जब chart prepared होता है उसके बाद भी दोस्तों हमारा जो ticket है वो वेटिंग में ही रह गया, अगर confirm नहीं हुआ तो दोस्तों इस कंडीशन में आपको confirm ticket कैसे मिले। तो दोस्तों 1 जनवरी 2021 के बाद जो रेलवे का रूल है उसमें कुछ चेंजिंग किया गया है। दोस्तों चेंजिंग क्या हुआ है कि पहले क्या होता था कि जो ट्रेन का चार्ट है वो एक ही बार बनता था, लेकिन दोस्तों अब क्या होता है कि अब जो ट्रेन का चार्ट है वो दो बार बनता है। दोस्तों दो बार क्यों बनता है कि दोस्तों अगर आप मान लीजिए जनरल, जनरल कोटा में अपने ticket को बुक किए हैं और आपका ticket वेटिंग है और उसमें कोई confirm ticket cancel नहीं हुआ तो आपका जो वेटिंग है वो वेटिंग ही रह जाएगा और वो कैंसिल हो जाएगा। लेकिन दोस्तों मान लीजिए कोई लेडीज़ कोटा में बुक किया है, अगर लेडीज़ कोटा में 100 सीट है और उसमें बीस, 20 ticket ही बुक हुए हैं, और मान लीजिए अगर जनरल और सीनियर सिटीजन कोटा है उसमें भी अगर 100 सीट है उसमें 85 सीट बुक हुआ है, 50 बाकी है और लेडीज़ कोटा में 80 बाकी है। तो दोस्तों ये क्या होता है कि जो फर्स्ट चार्ट बनता है उसमें क्या होता है कि जिनका वेटिंग रहता है उनका वेटिंग ही रह जाता है और उनका जो ticket है वो कैंसिल हो जाता है और उनको रिफंड मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों क्या होता है कि रेलवे की वेबसाइट पे जब आप खोलिएगा तो उसमें दोस्तों एक अलग से ऑप्शन शो होता है करेंट एबिलिटी के नाम से। दोस्तों आपको दिखाएंगे कि वो ऑप्शन कैसे शो होता है। दोस्तों इस ऑप्शन में क्या होता है कि जो ticket, जो सीट जब बच जाते हैं लेडीज़ कोटा में या सीनियर सिटीज़न कोटा में, जितने सीट बचते हैं उन सीट को फिर से उसके वेबसाइट पे शो कर दिया जाता है कि अब जो ticket book करना चाहते हैं वो ticket अपना बुक कर सकता है। तो दोस्तों इसमें अगर क्या करना है कि अगर आपका ticket जो है वो वेटिंग में है और वो वेटिंग में ही रह गया चार्ट बनने के बाद, तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना। आपको क्या करना है, अपने आईआरसीटीसी को ऐप को ओपन करना है। दोस्तों हम आपको दिखाते हैं कि आपको कैसे करना है। तो दोस्तों अपने आईआरसीटीसी ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों क्या करना है, आपको लॉगिन कर लेना है। हम लॉगिन कर लेते हैं दोस्तों। उसके बाद आपको दिखाते हैं कि क्या शो होता है।
तो दोस्तों यहाँ पे लॉगिन हो रहा है। अब दोस्तों आपको बताएंगे कि अगर आपका जो वेटिंग टिकट है वेटिंग में ही रह गया और chart prepared हो चुका है तो दोस्तों देखिए यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं, यहाँ पे प्लेन में जर्नी में जाते हैं और हम एक जर्नी सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे हम झांसी से यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं न्यू दिल्ली, जैसे हम यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं जे एच एस। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम सिलेक्ट करते हैं न्यू दिल्ली। दोस्तों हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लिए और आज ही के डेट, आज ही के डेट में हम सिलेक्ट किए हैं दोस्तों। और उसके बाद यहाँ पे सर्च पे क्लिक करते हैं। सर्च पे क्लिक करने के बाद दोस्तों जो भी ट्रेन है वो शो होने लगा। दोस्तों यहाँ पे देखिए एक ट्रेन है यहाँ पे गतिमान एक्सप्रेस। दोस्तों इसका chart prepared हो चुका है। इसके बाद भी दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखा है करेंट एबिलिटी, करेंट एबिलिटी 20 दिखा रहा है। दोस्तों इसका मतलब क्या हुआ कि इसमें जो वेटिंग टिकट थे वो जो चार्ट इसका प्रीपेड हुआ है वो वेटिंग टिकट वेटिंग में ही अगर रह गए हैं तो दोस्तों वो कैंसिल हो जाएंगे, उसका पूरा रिफंड मिल जाएगा। उसके बाद जो ट्रेन में सीट बचती है, जो ये लेडीज़ कोटा या सीनियर सिटीज़न कोटा जो भी कोटा है उसमें से अगर जो सीट बची है उन सीट को फिर से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अगर आप चाहते हैं तो आप यहाँ से इस टिकट को बुक कर सकते हैं। यहाँ पे करंट एबिलिटी के नाम से आप इस पर क्लिक करके अपने टिकट को बुक कर सकते हैं और आपका जो टिकट है वो अवेलेबल और आपका confirm ticket book हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से अगर आपका वेटिंग टिकट है और वो confirm नहीं होता है chart prepared होने के बाद भी, तो दोस्तों क्या करना है, आपको फिर से आना है अपने आईआरसीटीसी ऐप में और उसी ट्रेन को फिर से सिलेक्ट करना है, सर्च करना है। सर्च करने के बाद दोस्तों आपका जो ट्रेन है उसमें अगर सीट बचता है तो दोस्तों आपका क्या होता है यहाँ पे शो होने लगता है करेंट एबिलिटी के नाम से। आप चाहें तो उसे फिर से बुक कर लेंगे confirm ticket और आप सफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।